हेलो एवरीवन, आप सभी का RkVillagefriend चैनल पर स्वागत है। आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मटर की खेती जो अगेती हमको करना है, अगस्त और सितंबर में करना है, उसको कैसे करें, उसके लिए कैसी मिट्टी होनी चाहिए, कौन सी सावधानियाँ बरतें जिससे हमको अच्छा उत्पादन मिल सके। तो आज की इस वीडियो में हम मटर की अगेती खेती कैसे करें, इसके बारे में पूरी जानकारी प्रदान की जाएगी। वीडियो पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मटर की अगेती फसल की बड़ी मांग रहती है, जिसको देखते हुए वैज्ञानिकों ने रबी की फसल होते हुए भी इसे सितंबर में बोने के लिए अगेती प्रजाति का विकास किया है। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान काशी के वैज्ञानिक अगेती प्रजाति किस्मों को विकसित किया है, जिनमें आज़ाद मटर तीन, काशी नंदिनी, काशी मुक्ति, काशी उदय और काशी अगेती प्रमुख हैं, जिनमें प्रोटीन की मात्रा की ज़रूरत पूरी होती है, साथ में भूमि उर्वरा शक्ति में वृद्धि होती है। साथ खेती करने वालों किसानों को काफ़ी अच्छा लाभ प्राप्त होता है। मटर की इन प्रजातियों की खास बात यह है कि 55 से 60 दिन में तैयार हो जाती हैं, जिससे खेत जल्दी खाली हो जाता है, जिससे किसानों को दोहरा लाभ प्राप्त होता है और अगली फसल को लगाया जा सकता है। तो काशी नंदिनी है, इसकी बुवाई कहाँ कहाँ की जा सकती है? तो जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तरांचल, पंजाब, उत्तर प्रदेश, झारखंड, कर्नाटक, तमिलनाडु और केरल के में इसकी खेती की जा सकती है। इसका उत्पादन 110 से 120 कुंटल प्रति हेक्टेयर प्राप्त हो जाता है। और दूसरी काशी उदय है, इसकी फली की लंबाई 9 से 10 सेंटीमीटर होती है। इसकी बुआई उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड में अच्छे से की जा सकती है। उत्पादन 105 से 110 कुंटल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से मिल जाता है। और एक काशी मुक्ति है, इसकी बुआई उत्तर प्रदेश, पंजाब, बिहार, झारखंड के लिए उपयुक्त है। इसकी पैदावार 115 कुंटल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से प्राप्त हो जाती है। मांग की दृष्टि से देखें तो जो काशी मुक्ति है, इसकी विदेशों में भी बहुत मांग रहती है, क्योंकि इसका दाना बहुत ही अच्छा रहता है। इसको भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान के द्वारा तैयार किया गया है। और अगली है काशी अगेती, इसको भारतीय अनुसंधान संस्थान ने 2015 में विकसित किया। यह 50 दिन में तैयार हो जाती है। इसकी फलियां सीधी और सीधी और गहरी होती हैं। पौधे लगभग अट्ठावन से इकसठ सेंटीमीटर की लंबाई लिए होते हैं। उत्पादन पंचानबे से 100 कुंटल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से प्राप्त हो जाता है। ये हैं प्रजातियां जो अगेती मटर के रूप में पैदा की जा सकती हैं, जिनका उत्पादन अच्छा होता है।
इसके लिए मिट्टी कैसी होनी चाहिए? तो मटर की खेती के लिए दोमट और हल्की दोमट दोनों प्रकार की मिट्टियाँ उपयुक्त होती हैं। तथा खेत की तैयारी कैसे करें? पहली जुताई यदि हम पलटने वाले हल से करते हैं तो अच्छा होता है। फिर उसके बाद दो से तीन जुताई कल्टीवेटर से करके पाटा लगाकर मिट्टी को भुरभुरा बना लेते हैं अथवा रोटावेटर से भी मिट्टी को भुरभुरा बनाया जा सकता है। अब बीज की मात्रा की बात करें तो 80 से 100 केजी बीज की मात्रा ज़रूरत पड़ती है। बीज उपचार भी करना बहुत ही आवश्यक होता है। बुआई से पहले बीज उपचार करना बहुत ही ज़रूरी होता है। मटर के बीज जनित रोगों से बचाने के लिए थीरम दो ग्राम या मैंकोजेब तीन ग्राम प्रति किलो बीज की दर से उपचारित करना चाहिए। और बुआई में विशेष ये ध्यान रखना चाहिए कि सब्जी वाली मटर की अगेती वाली बुआई बीज को जो पहले 24 घंटा पानी में भिगोकर फिर छाया में सुखाकर तब बुआई करना चाहिए। मटर की खेती के लिए खाद की कितनी आवश्यकता होती थी? यदि हम डीएपी का प्रयोग करते हैं तो 100 से 120 किलो प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आवश्यकता होती है। यदि क्षेत्र में या खेत में गंधक की कमी हो तो गंधक भी डाला जा सकता है। तो इस तरीके से डीएपी खाद का प्रयोग करके हम उर्वरक की आवश्यकता को पूरा कर सकते हैं अथवा 20 किलो किलो, किलोग्राम नाइट्रोजन तथा 60 किलोग्राम फास्फोरस का भी प्रयोग किया जा सकता है डीएपी के स्थान पर। मटर में सिंचाई की कितनी ज़रूरत पड़ती तो एक से दो सिंचाई में मटर तैयार हो जाती है, इससे ज़्यादा सिंचाई की आवश्यकता नहीं पड़ती है। हमारी मटर तैयार हो जाए तब हमको इसको विशेष कटर से या कैंची से जो तेज़ धार वाली है उससे फलियों को काट करके निकालना चाहिए और उनकी पैकेजिंग करके बाज़ार में भेज देना चाहिए। इस तरीके से मटर की खेती करके हम अच्छा उत्पादन ले सकते हैं तथा अच्छा बाज़ार भाव भी ले सकते हैं। चुनौती तो ज़रूर होती है, चुनौतियों को स्वीकार करना ही हमारा कार्य है, क्योंकि खेती एक चुनौती ही है। आशा करते हैं वीडियो पसंद आई होगी तो आप एक लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरीके की जानकारी भरी वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।